नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Baloch Liberation Army कई बार न्यूज़ में रहती है। अभी हाल ही में फिर से न्यूज़ में आई थी जब रिसेंटली पाकिस्तान के स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर अटैक हुआ था। और ये इसके अलावा भी कई सारे ऐसे अटैक्स हैं पाकिस्तान में, ग्वादार में हुए हैं, कई सारे अटैक्स पाकिस्तान के और इलाकों में, कराची में, लाहौर में जो अटैक्स हुए हैं, उसको लेकर ये आर्मी ये अक्सर न्यूज़ में रहती है। ये क्या चीज़ है, Baloch Liberation Army किस तरीके से पैदा हुई और इसके बारे में कुछ और इम्पॉर्टेंट बातें जो कि हेल्पफुल हो सकती हैं हमें समझने के लिए कि बेसिकली इसका पर्पस क्या है, उनको हम यहाँ पे जानेंगे। और साथ ही में जो Baloch Liberation Army ने रिसेंटली क्लेम किया था कि हमने अटैक किया है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर, उसमें एक ईरान एंगल है, उसको भी यहाँ पर समझाना चाहूँगा। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, सो जुड़े रहिएगा मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ की ऐप लॉन्च हो चुकी है। ऐप के ऊपर UPSC IAS की परीक्षा के लिए स्मार्ट कोर्स उपलब्ध है, जिसके थ्रू आप घर बैठकर या कहीं पर भी Prelims और Mains दोनों की तैयारी कर सकते हैं। इसके ऊपर ईएमआई ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं, सो प्लीज़ जल्दी से जाइए, इस ऐप को डाउनलोड कीजिए और ईएमआई ऑप्शंस के थ्रू इस कोर्स को बाय कीजिए। Right, so as you can see, ये एक बहुत ही बेहतरीन कवरेज थी, द हिंदू ने कवरेज की थी, Baloch Liberation Army fighting through generations. हम यहाँ पे इसी चीज़ को डिस्कस करने वाले हैं। रिसेंटली ये खबरों में रही BLA, जून 29 को 4 heavily armed gunman attack the Pakistan stock exchange. ये जो यहाँ पर अटैक हुआ था, इसमें जब ये 4 गनमैन अंदर घुसे तो इन्होंने अंधाधुंध फायरिंग करनी शुरू कर दी थी, जिसकी वजह से एक पुलिस सब इंस्पेक्टर और 4 सिक्योरिटी गार्ड भी मारे गए थे बिफोर द आर्मी या फिर बिफोर जहाँ पे जो बेसिकली पुलिस थी वो इन 4 गनमैन को पकड़ सके। और यहाँ पर जब ये अटैक हुआ उसके कुछ ही टाइम के बाद पाकिस्तान की Baloch Liberation Army ने क्लेम किया कि इसकी जिम्मेदारी, इस अटैक की जिम्मेदारी हम लेते हैं। इसी चर्चे में हम बात करने वाले हैं बेसिकली रिगार्डिंग दी मिलिटेंसी। बहुत ही ब्रीफली बात करूंगा, ज़्यादा समय नहीं लूंगा। फेजेस ऑफ मिलिटेंसी, तो देखिए जैसे कि हर देश में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मिलिटेंसी के कुछ ना कुछ फेजेस होते हैं, उसी प्रकार पाकिस्तान में भी फेज ऑफ मिलिटेंसी रहे हैं। आपने सुना होगा 1971 में, जो कि बहुत उसके पहले मिलिटेंसी का दौर शुरू हुआ था जब बांग्लादेश की डिमांड होनी शुरू हुई थी। लेकिन असल में जो फेज़ ऑफ मिलिटेंसी है वो सबसे पहला जो फेज़ हुआ था वो हुआ था in the immediate aftermath of creation of Pakistan. तो जब 1947 में पाकिस्तान बनाया गया था उसके बाद एक छोटा सा फेज़ आया था, फिर ये फेज़ कुछ देर के लिए दब गया था, लेकिन उसके बाद ये अप टू दी आप कह सकते हैं जब तक बांग्लादेश की वॉर होने वाली थी फिर से एक दोबारा फेज़ आया था which started during the era of Zulfikar Ali Bhutto. ये आप कह सकते हैं कि 1971 वॉर के कुछ समय इधर और कुछ समय इधर तक ये लंबा फेज चला था जब बांग्लादेश भी पैदा हुआ, लेकिन बांग्लादेश पैदा होने के बाद क्या हुआ कि कई सारे और मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस को यहाँ पर प्रोत्साहन मिला और इन्होंने पाकिस्तान में मिलिटेंसी को स्टार्ट किया। खैर, अगर हम बात करें कि मिलिटेंसी बेसिकली मजबूत कब होती है, मिलिटेंसी पाकिस्तान में मजबूत होती है 2000 में। और ये कब हुआ? जब BLA, जो कि वैसे तो पुरानी ऑर्गेनाइजेशन थी, लेकिन BLA ने एक तरीके से पुनर्जन्म लिया और इस तरीके से पुनर्जन्म लिया कि उन्होंने पाकिस्तान में और कई सारे अटैक्स करने स्टार्ट कर दिए। यहाँ पर पैदा होती है मॉडर्न Baloch Liberation Army. और ये जो मॉडर्न Baloch Liberation Army थी, ये भी पैदा कैसे हुई? Because इसके पहले क्या हुआ कि 71 से लेके 2000 तक वैसे तो कई कोशिशें की गई, लेकिन because यहाँ पर जो भी रिबेल कर रहे थे, जो भी यहाँ पर रिबेलियन कर रहे थे, परवेज़ मुशर्रफ ने उनको पूरी कोशिश की उनको रोकने की, वो कुछ हद तक कामयाब भी रहे, लेकिन 2000 के बाद ये BLA और ऐसी कई सारी ऑर्गेनाइजेशंस, because इनको फंडिंग मिलने लगी, because इनके पास मॉडर्न हथियार आने लगे, तो इनको काफ़ी ज़्यादा प्रोत्साहन मिला और ये काफ़ी हद तक एक्टिव होने लग गए थे। इसी संदर्भ में हम बात करने वाले हैं Baloch Liberation Army के बारे में। सो ये क्या चीज़ है? ये एक एथनो नेशनलिस्ट मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। नेशनलिस्ट मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है, कहाँ पे ऑपरेट करती है? मेनली ऑपरेट करती है बलूचिस्तान में and the bordering areas of Afghanistan. अब ये देखिए, ये पाकिस्तान का मैप है, जहाँ पर आप देख सकते हैं ये उसका बॉर्डर एरिया ऑफ अफगानिस्तान है, तो यहाँ पर तो ऑपरेट करती ही है। बाकी बलूचिस्तान जो कि पाकिस्तान का लार्जेस्ट प्रोविंस है, वहाँ पर भी ये ऑपरेट करती है। एरिया वाइज बलूचिस्तान पाकिस्तान का लार्जेस्ट प्रोविंस है। मैं आपको ज्योग्राफिकली एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताना चाहता हूँ कि वैसे तो बलूचिस्तान पाकिस्तान का प्रोविंस है, यहाँ पर आपको मालूम होगा कि बॉर्डरिंग कंट्री पड़ती है ईरान की। अब यहाँ पर क्या है, बलूचिस्तान असल में एक प्लेटू है और ये जो प्लेटू है ये पाकिस्तान के साथ साथ इसका कुछ एरिया ईरान में भी फैला हुआ है। वो कैसे? यहाँ पर क्या है आपको मालूम होगा, ये आपकी पड़ती है सुलेमान रेंज, जो कि ऑलमोस्ट पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पे जाती है, सुलेमान की रेंज। सुलेमान की रेंज के नीचे पड़ती है, यहाँ पर पड़ती है किरथर रेंज, और किरथर रेंज के यहाँ पर साउथ में पड़ती है द मकरान रेंज। ये मकरान रेंज और ये यहाँ पर जो भी इलाका, ये वाला इलाका पड़ जाता है, ये पूरा इलाका पड़ जाता है बलूच का। बलूच प्लेटू कहा जाता है इसे, या फिर बलूचिस्तान का प्लेटू कहा जाता है। वो अलग चीज़ है कि नेशनल बाउंड्रीज होने की वजह से कुछ इलाका ईरान में चला गया है और कुछ इलाका पाकिस्तान में बच गया है। अब ये जो बलूचिस्तान की आर्मी है, लिबरेशन आर्मी, ये यहाँ पर तो काम करती ही है बॉर्डर पे, लेकिन साथ ही में ये ऑल्सो काम कर रही है इस पूरे बलूचिस्तान के एरिया में, जो कि ईरान और पाकिस्तान दोनों में फैलता है। ये जो ईरान वाला एंगल है इसके बारे में डिस्कस करूंगा मैं आगे जाकर। The BLA is the oldest and the most dangerous among all the Baloch groups. कहने का मतलब यहाँ पे कई सारे और ग्रुप्स हैं, छोटे-छोटे समुदाय हैं जो कि काम कर रहे हैं, छोटे-छोटे समूह हैं जो कि पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रहे हैं, जो कि चाहते हैं कि हम बेसिकली जो हमारी मांगे हैं वो पूरी हों, जो हमारी डिमांड्स हैं उनको पूरा किया जाए।
Baloch Liberation Army के आज की डेट में इनके पास 6000 से भी ज़्यादा लोग हैं जो इनके अंडर काम कर रहे हैं। The group has been spearheading the insurgency against Pakistan since 2000। तो ये उनके लिए बहुत बड़ा इंटरनल सिक्योरिटी प्रॉब्लम बन चुका है पाकिस्तान के लिए, और इन्होंने कई सारे वायलेंट अटैक्स भी कंडक्ट किए हैं अपने देश में। Most BLA members are drawn from Marri और बुगती ट्राइब्स। ये जो ट्राइब्स की बात कर रहा हूं मैं, सो बेसिकली ये जो ट्राइब्स हैं ये ऐसा नहीं कि केवल पाकिस्तान में ही पाई जाती हैं, ये ट्राइब्स ईरान के भी बलूच वाले इलाके में पाई जाती हैं। क्लियर? अब इनकी मेन डिमांड क्या है जिसके बेस पर ये ग्रुप चलता है? The group primarily seeks independence from Pakistan. इनकी डिमांड ये है कि हमें एक सेपरेट देश बनाना है और वो है greater Balochistan, which not only includes, which not only includes the Balochistan province of Pakistan, लेकिन ईरान वाला कुछ इलाका भी यहाँ पर इंक्लूड किया जाएगा। और इनका मेन ग्रीवेंस क्या है इसके बारे में आप सभी को मालूम होगा। बलूचिस्तान जैसा कि मैंने आपको बताया प्लेटू है, तो यहाँ पर रिसोर्सेज बहुत सारे हैं और रिसोर्सेज में एनर्जी रिसोर्सेज भी आते हैं और मिनरल रिसोर्सेज भी आते हैं। ये एक बहुत ही ज़्यादा रिसोर्स रिच रीजन है जिसकी वजह से पाकिस्तान ने यहाँ पर क्या किया हुआ है कि पाकिस्तान ने रिसोर्सेज को तो एक्सप्लॉइट किया है लेकिन वहाँ के लोगों का ध्यान नहीं रखा है, जिसकी वजह से BLA और ऐसे कई सारे ग्रुप्स वहाँ पर पैदा हुए हैं। कोर ग्रीवेंस इसीलिए इनका ये बनता है कि आपने हमारे संसाधनों का इस्तेमाल किया लेकिन उनका फ़ायदा हमने आपने हमारे साथ शेयर नहीं किया और लोकल ट्राइब्स के साथ शेयर नहीं किया, जिसकी वजह से हम ग्रेटर बलूचिस्तान की डिमांड करते हैं। टू बी मोर क्लियर, आप देख सकते हैं ये पाकिस्तान की बाउंड्री है। पाकिस्तान की बाउंड्री ये जो मैं आपको रेड कलर में ड्रॉ कर रहा हूँ ये वाली बाउंड्री है, लेकिन जो बलूचिस्तान का इलाका है, जो ग्रेटर बलूचिस्तान की डिमांड है, ये जैसा कि आप देख पा रहे हैं ईरान में भी जा रहा है। So this is spreading into two countries which include some part of Pakistan and some part of Iran. ये इनकी मेन डिमांड है। अब BLA and other separatist groups are also fighting against the human rights violation by Pakistani armed forces. ये भी कई बार न्यूज़ में रहा है। इनफैक्ट इंडिया ने भी इंटरनेशनल फोरम्स में कई बार पाकिस्तान के खिलाफ ये कहा है कि आपके घर में जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही हैं और आपकी आर्मी और आपकी पुलिस जो बलूचिस्तान में ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही है इसको आप सामने क्यों नहीं लाते। सो, यहाँ पर कई बार ये चीज़ें भी न्यूज़ में आई हैं। Baloch activist slam Pakistan for human rights violation in Balochistan, right. ऐसी कई बार चीज़ें खबरों में रही हैं। इनफैक्ट एक एंगल ये भी रहा, माना जाता था कि जो सोवियत यूनियन, जो पहले सोवियत 1991 के पहले जो सोवियत यूनियन था, उनकी intelligence agency KGB during the 1970s उन्होंने भी BLA को सपोर्ट किया था उस टाइम पर। तो ये वाला मैप आप देख सकते हैं, ये कम्युनिस्ट वाला मैप यहाँ पर बनाया गया है to show the Balochistan area. ये लेकिन केवल एक क्लेम था, अभी हमें ऐसा कुछ देखने को मिला नहीं है। खैर, coming back to the Karachi attack.
ये तो था a brief about the BLA. अब यहाँ पर क्या है, BLA का एक ईरान वाला एंगल है, ये समझना होगा आपको, थोड़ा सा टेढ़ा है ये। कराची अटैक, जैसा कि मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान के स्टॉक एक्सचेंज में इमीडिएटली उन्होंने कहा कि Baloochistan Liberation Army ने स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर अटैक किया था। लेकिन हुआ क्या, Baloochistan Liberation Army के अंदर भी कुछ कुछ फैक्शंस हैं। एक है Majeed Brigade of Pakistan Baloch Liberation Army, जिन्होंने क्लेम किया इस अटैक के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब इसके बाद होता क्या है, जब ये अटैक हुआ, एक तरफ BLA ने क्लेम किया, लेकिन दूसरी तरफ जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान, उन्होंने डायरेक्टली एक्यूज किया भारत को कि ये अटैक आपने किया है of being behind a deadly terrorist attack on his country's stock exchange building in Karachi, right. और इमीडिएटली भारत ने जवाब दिया, we strongly reject Pakistan absurd comment claiming that India was behind the terror attack in Karachi, right. और यहां पर अब ये पूरा विवाद चला गया और भी अंदर। कैसे? यहां पर आ गया ईरान। ईरान कैसे आया? जो BLA के ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन हैं आज़ाद बलूच, उन्होंने कहा कि जो चार लोग जो आपने पकड़े हैं वो असल में BLA से पहले ही निकाल दिए गए हैं, BLA का कोई रोल नहीं है कराची स्टॉक एक्सचेंज के अटैक में। यहां पर जो ये रोल है, BLA has alleged that the attack was part of Iranian effort to malign the group because it had not compromised with Iran. So ये पूरी एक ट्रिपल स्टोरी बन चुकी है, आप देख सकते हैं आप, एक तरफ से पाकिस्तान, एक तरफ से ईरान और एक तरफ से इंडिया। बेसिकली काफ़ी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन बन चुकी है जो कि यहाँ पर हो रही है। पाकिस्तान कुछ कह रहा है, ईरान कुछ कह रहा है, BLA खुद कुछ कह रहा है और इंडिया भी कुछ कह रहा है। इस चीज़ को लेकर क्लैरिटी फिलहाल नहीं है। Obviously I told you Iran का यहाँ पे आना बनता इसलिए है क्योंकि आपको तो केवल ये समझना है बलूचिस्तान एक जोग्राफिकल रीजन है, केवल एक पाकिस्तान का प्रोविंस नहीं है और डिमांड ग्रेटर बलूचिस्तान की हो रही है। इसके चलते ये पूरी की पूरी कहानी यहाँ पर हो रही है। The BLA considers both Pakistan and Iran as, as occupying powers of Baloch territories, stretching from Pakistan's Balochistan province to southeastern Iran. This I've already showed you किस तरीके से ये फैला हुआ है, राइट? सो ये बेसिकली मोटा-मोटा है जो कि आपके लिए रेलेवेंट है जानना कि किस तरीके से बलूचिस्तान की डिमांड होती है। अंत में हम यही कहना चाहेंगे, from a very, uh, international perspective, Balochistan freedom movement एक ऐसा इशू है which involves the interest of multiple countries, Pakistan, Iran और इंडिया। और इनफैक्ट हाल ही में जो इन्वेस्टमेंट्स हुई हैं चाइना के द्वारा सीपीईसी में, उसके चलते चाइना का भी स्टेक काफ़ी बढ़ चुका है बलूचिस्तान में, क्योंकि आपको मालूम होगा ये जो यहाँ पर इफ़ यू सी जो सीपीईसी जाता है वो कुछ इस तरीके से जाता है, राइट? और यहाँ पर आके ये ग्वादार में टच करता है। जब ये ग्वादार में टच करता है तो इसीलिए यहाँ पर बलूचिस्तान भी एक बहुत हिस्सा बन चुका है ऑफ सीपीईसी। देयरफॉर इंटरवेंशन करनी होगी संयुक्त राष्ट्र को to look into the matters of human rights violation in Balochistan and all the parties whose interest lies in Balochistan should come to a negotiation table. इसी नोट पे इस वीडियो को समाप्त करना चाहूँगा। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.